नमस्कार, मैं हूँ प्रगति और आप देख रहे हैं खबर हटा की। 24 से दमोह में होगी श्री राम कथा। बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री होंगे कथावाचक। आयोजक विधायक बोले, इस कथा का राजनीति से कोई लेना देना नहीं, दस दिन चलेगा आयोजन दमोह। शहर के होमगार्ड मैदान में 24 दिसंबर से बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की श्री राम कथा का आयोजन शुरू होने जा रहा है। इस आयोजन में लाखों लोगों की दमोह पहुँचने की संभावना है। दमोह विधायक अजय टंडन इस कथा के आयोजक हैं, जिन्होंने साफ किया है कि यह कोई राजनीति से प्रेरित कार्यक्रम नहीं है, यह धार्मिक आयोजन है और वह चाहते हैं कि पूरे जिले के लोग इस धर्म का लाभ उठाएँ। करीब 2000 वॉलंटियर इस कथा आयोजन की तैयारियों में अपनी जवाबदारी निभाएँगे। सभी को अलग अलग टीमें बनाकर काम सौंप दिया गया है। चौबीस दिसंबर की सुबह घंटाघर के पास आशीर्वाद गार्डन से कलश यात्रा का शुभारंभ होगा, जो शहर के प्रमुख मार्गों से होते हुए कथा स्थल होमगार्ड मैदान पहुंचेगी। यहां पर विधि विधान से पूजन होगा और इसके बाद कथा शुभारंभ होगा। विधायक बोले, ये राजनीतिक स्टंट नहीं, धार्मिक आयोजन है। एक सवाल के जवाब में विधायक टंडन ने कहा कि यह कोई राजनीति नहीं है, यह केवल धार्मिक आयोजन है। उनका मानना है कि लोग धर्म से जुड़े रहें। ये आयोजन आज अचानक तय नहीं हुआ है, नौ माह पहले इसकी रूपरेखा तैयार की गई थी। उस समय कथावाचक धीरेन्द्र शास्त्री ने दमोह में कथा करने पर अपनी सहमति दी थी। इसके बाद से तारीख तय होती रही और अंत में यह तय हुआ कि चौबीस दिसंबर से एक जनवरी तक दमोह में कथा होगी। उन्होंने कहा कि राजनीति करने के लिए तो बहुत सारे मंच होते हैं, यहाँ राजनीति का कोई लेना देना नहीं है। यदि देवो इसे धार्मिक आयोजन में राजनीति कर रहे होते तो आज यहाँ ना होकर विधानसभा में मौजूद होते। उन्होंने बताया कि विधानसभा सत्र शुरू हो गया है, जिसमें उनकी पार्टी के नेता प्रतिपक्ष ने सभी विधायकों को विधानसभा में मौजूद रहने के लिए कहा गया था, क्योंकि यहाँ पर अविश्वास प्रस्ताव की बहस चल रही है। लेकिन उन्होंने हाथ जोड़कर नेता प्रतिपक्ष से अनुरोध किया है कि वह इस समय केवल कथा आयोजन पर ध्यान दे रहे हैं, इसलिए वह नहीं आ सकेंगे। उन्होंने कहा है, जो होता है हो जाए, वह तो केवल कथा आयोजन को बेहतर ढंग से संपन्न कराने का मन बना चुके हैं। एक लाख लोगों के एक साथ बैठने की व्यवस्था का दावा। विधायक ने बताया कि हमें पता है कि बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की कथा सुनने के लिए लाखों लोग पहुंचते हैं। दमोह में भी लाखों लोगों के आने की संभावना है। इसके लिए उन्होंने होमगार्ड मैदान को चुना है। मैदान काफी बड़ा है, यहाँ पर एक साथ एक लाख लोग बैठकर कथा श्रवण कर सकते हैं। आयोजन स्थल पर एक रैंप भी तैयार करा रहे हैं। वह चाहते हैं कि पीठाधीश्वर उस रैंप से होकर निकले ताकि सभी लोग करीब से उनके दर्शन कर सकें। एक अस्थायी चौकी भी बनाई जा रही है, जहां यदि किसी का कोई बच्चा गुम जाता है, किसी को कोई समस्या होती है तो उस स्थान से वह अपनी बात पहुंचा सकते हैं। शहर के सभी उनतालीस वार्डों के पार्षदों से उन्होंने अनुरोध किया है कि उनके वार्ड में ऐसे लोग जो चल फिर नहीं सकते और कथा सुनना चाहते हैं, उनके लिए शिष्य मंडल की तरफ से ऑटो की व्यवस्था की गई है, जो हर वार्ड में होगी। कलश यात्रा और कथावाचक के आने जाने का रूट चार्ट तैयार।
विधायक टंडन ने बताया कि दमोह में 24 दिसंबर को निकलने वाली कलश यात्रा का रूट चार्ट बनाकर तैयार हो गया है, उसी के तहत कलश यात्रा निकाली जाएगी। इसके अलावा बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री प्रतिदिन कथा स्थल तक पहुंचेंगे, उसका भी एक रूट चार्ट तैयार हो गया है। चार्ट इस तरह से तैयार किया गया है कि शहर में किसी को आवागमन में असुविधा ना हो और पीठाधीश्वर भी आसानी से मंच तक पहुँच सके, जिसका नक्शा भी जारी किया गया है। इस दौरान उन्होंने कहा कि इन सभी तैयारियों की जानकारी अभी तक जिला प्रशासन के प्रमुख अधिकारियों को नहीं है। उन्होंने बताया कि वह अपनी तरफ से प्रशासन को सूचना दे चुकी हैं, लेकिन यहाँ पर प्रशासन की सहभागिता कम नजर आ रही है। इसके अलावा आयोजन से संबंधित अन्य आवश्यक जानकारियों से भी सभी पत्रकारों को अवगत कराया। पत्रकार वार्ता के दौरान पंडित राजेंद्र गुरु, गौरव पटेल, लक्ष्मण सिंह ठाकुर पथरिया, मालती असाटी, कविता राय, रजनी ठाकुर, कार्यालय प्रभारी राजकिशोर सिंह चौहान, राशु, राकेश अग्रवाल, संजय चौरसिया, प्रदीप पटेल, प्रवीण पटेल, नितिन अग्रवाल, कैलाश कैलाश विक्रम सिंह ठाकुर, पवन यादव, भूपेंद्र राजवानी, अजय जाटव, पवन यादव, राजेंद्र बिदौलिया, प्रफुल्ल श्रीवास्तव, अनूप तिवारी, अखिलेश खरे व आयोजन समिति के मीडिया प्रभारी पंडित लक्ष्मीकांत तिवारी सहित अन्य भक्तों की मौजूदगी रही। खबर हटा के साथ Deepak.patel की रिपोर्ट। खबर हटा के चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट शेयर करें। घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं। अपने क्षेत्र से जुड़ी ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें। आप सभी का धन्यवाद। Deepak.patel, mobile number eight six zero two one seven nine seven one two.